बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम, असलामो अलाइकूम, वेलकम टू आवर चैनल, आज हम बनाएंगे मटन मिक्स तावा फ्राइ, जिसमें हम लेंगे कपूरा, घुर्दा और मटन, ये मिक्स नॉन्विच रेसिपी है, जो की बहुत ही मज़ेदार, चटकारीदार और आप इसे बनाएंगे तो हाथ नहीं रोक पाएंगे, ये आपके घर के बच्चों के लिए बहुत ही टेस्टी और खास रेसिपी है, मुँ में रखते ही घुल जाने वाली रेसिपी होती है, आप इसे एक बार बार आपका इसे बनाने का मन होगा, तो बहुत ही ईजी अन्ट क्विक रेसिपी होती है, ये मटन की, तो चलिए, हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें हम देखेंगे मटन मिक्स तावा फ्राइ, इसे बनाने के लिए हमने दो गुर्दे और दो कपूरे ले लिए हैं, इन्हें हमने कट करके वाश कर लिए हैं, तो कपूरे को दा में दाल देंगे प्रेशर कूकर में, अभी हम इसमें एट कर देंगे ये वन टीसपून रेड चिली पाउडर, आप इसमें अपने मसालेsubन आप कर सकते हैं, साथ हूं मैं आप पर नमा कायब कर कर देती हूं टेस्ड के करने हैं गरम मसालापाउडरीन के ऐसर गरम मसाला पा के कुक कर लीजिए चलिए जी दो विसल पूरे हो गये थे हमने गया सॉफ कर लिए थे और प्रेशर कुकर को ठंडा कर लिए थे ठंडा करने के बाद आपको सारी चीजों को ट्रांसफर कर देना है एक बाउल में अभी हम इसमें कुछ मसाले एक करेंगे तो मसाले में मैंने मसाला पाउडर चाट मसाला पाउडर दालने के बाद इसमें एड कर दीजिए उसे चमत से अलग करके हटा लीजिए सबी चीजों को हम अच्छे से mix कर लेते हैं ऐसे कि मैंने आपर करीली की pieces का इस्तिमाल करी हूँ जरूरी नहीं कि आपको भी करीली की pieces इस्तिमाल करना है आप इसमें मटन की किसी भी तरह की piece का इस्तिमाल कर सकते हैं उससे भी taste इसका बहुत अच्छा आएगा तो सारी चीजों को मिक्स करने के बाद हमें गैस पर एक पैन रख देना है और पैन में हमने दाल दिये हैं बटर की स्लाइस बटर को अच्छे साम मेल्ट होने देते हैं जब बटर मेल्ट होने लगेगा तब हम आगे का प्रोसेस देखेंगे आप बटर की जगह घी या ओosure का भी इस्त्माल कर सकते हैं अभी बटर अच्छे से मेल्ट हो रहा है तब हम इसमें सारा तैयार के हुआ मतन दाल देते हैं गैस की फ्लेम को हाई पर रखना है और इसे अच्छे से cook कर लेंना है तो सारी चीजों को हम अच्छे से mix कर लेते हैं और full flame पे हम इसे cook करते रहेंगे पानी सुखने तक कि हम इसे अच्छे से भूनेंगे जितने अच्छे से भूनेंगे उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा आप देख सकते हूँ बटर भी कितना अच्छे से इसमें mix हो रहा है और थोड़ी देर में इसमें बहुत ही अच्छा उबाल आना शुरू हो जाएगा ये जो मटन की रेसेपी हम आपको बता रहे हैं हमारे घर में मटन की खास रेसेपी इसमें से ये एक है जब भी बकरईद आती है तो हमारे घर वाले क्वाईश करते हैं इस रेसेपी को बनाने के लिए जरूरी नहीं कि आप भी से बकरईद में ही बनाएंगे साल भर कभी भी बना सकते हूँ बहुत ही आसान होता है इसे बनाना सिर्फ इने प्रेशर कुकर में डाल के आपको कुक करना रहता है और सारा इसे भून के पानी सुखाना रहता है बड़ी आसान रेसेपी होती है और बहुत ही ज़ादा क्विक और इजी रेसेपी होती है काफी ज़ादा टेस्टी और स्पाइसी होती है ये तो आप देख सकते हो कितना तेज इसमें boil आ रहा है इसी तरीके से आपको भी करना है आप इसे gravy वाला भी बना सकते हो सूखा भूना भी बना सकते हो तो मैं तो इसे सूखा बूना बनाऊंगी अगर आप ग्रेवी वाला बनाना चाहते हो तो ग्रेवी करने के लिए आप इसे बूनने के बाद थोड़ा सा पानी एट कर लीजिए या इतना पानी एट कर लिए जितना आपको ग्रेवी करना है उसके बाद इसे 5 मिनिट के लिए flame पर cook कर लेना और gravy गुर्धा का पूरा बनकर त्यार हो जाएगा आप देख सकते हो बहुत सारा इसका जो पानी है हो सूखते जा रहा है लगवग लगभग इसका जो पानी है वो सूख गया है आप देख सकते हो स्क्रीन पर अब मैं क्या करूंगी ग्यास की फ्लेम को बिल्कुल low पे कर देती हूँ और इसे कवर करके रख देती हूँ दो मिनट के बाद हम इसे check कर लेंगे चलिए जी दो मिनट पूरे हो चुके हैं अभी हम डक्कन हटा लिये हैं और आप देख सकते हो ये नीचे बिल्कुल भी stick नी हो रहा है बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो रहा है गैस की फ्लेम को दुबारा हाई पर कर लीजिए और आप देख सकते हो गुर्दे का पूरे जो थे बहुत ही अच्छी तरीके से गल गया है और मटन जो था वो भी अच्छी तरीके से गल गया है और बहुत ही अच्छा यह जादा पानी था अभी पानी पूरी तरीके से सूप गया है और बहुत अच्छी तरीके से ये भून के तयार हुआ है सारा जिसमें ओईल था वो उपर आने लग गया है अभी हम इसे सर्फ कर लेते हैं अभी मैंने गैस की फ्लेम को ओफ कर दी हूँ और आप इसका टेक्शर द करके अलग अलग भी बना सकते हूं जैसे की सिफ कपूरा फ्राइए या गुर्दा फ्राइए या मटन फ्राइए तो इसे मैंने निकाल लिया है एक ट्रे में इसके उपर से आप चाट मसाला स्प्रिंकल कर सकते हो लेमेन जूस दाल सकते हो या धनिया पौदीना की पते ले हैं तो आपको यह वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा हमें सूपर थैंक्स देकर सपोर्ट कर ये कमेंट करके बताईए आपका एक्सपीरियंस आप लोग कमेंट करके हमसे बाते करते हैं तो हमें बहुत खुशी होती है वीडियो को लाइक कर द पर पर आड़ през 31 와 ओृ आपार प्रीयु त. ओई सके डिसता है टो आपीस हास gast बांखा